यांत्रिक उर्जा सरक्षन यांत्रिक उर्जा सरक्षन नो टॉपिक छे वह यांत्रिक उर्जा सरक्षन नी बाद करिये तो मोटा पागे आपणने जम उर्जा सरक्षन छे जम उर्जा नो जथ्थो अचर रहे शे यहां यांतिरिक उर्जा नो जथ्थो अचर रहे हैं यांतिरिक उर्जा क्वान क्या आई शे त्रण प्रकार नी उर्जा नो आपड़ा भ्यास करवान होचे आचेप्टर माँ कई-कई तो पहली आवसे गति उर्जा यह अल्रेडी बढ़ी गयाओ, हाफ Mb2 मुझब बीजी आवे स्थिती उर्जा यहां एक प्रकार नी स्थिती उर्जा तमें बढ़ा गुरुत्वी स्थिती उर्जा माइनस MgH अब यांतिरिक उर्जा बढ़ी सू तो यांतिरिक उर्जा यह वास्ता माँ बीजू कहीं ना थाए पड़ गति उर्जा स्थिती उर्जा नो सर्वाल हो थाएचे पड़ चोककस परिस्थिती माँ तो कई परिस्थिती ने बदू यहां थोड़ू जोवाल होँछे ड़ड़ ना पर लखेला लखे में F डेल्टा एकस आएकस टेप चे अब यह वीजू स्थिती उर्जा नी व्याख्या अमना जोई आपड़े स्थिती उर्जा नी व्याख्या तो यह मोँ आपड़ लखे के डेल्टा वी बराबर माइनस डब्ल्यू के वाए अथवा-S Lewis अथवा एक काम करूं जोshop डेल्टा के बराबर यह जो इूँ तो डब्ल्यू इप डेल्टा एकस डेल्टा वी बराबर माइनस डब्लीू इफ़ अथवा- bored देल्टा एकस तो यह तो रिलेशनलों आप यह उपर थी के डेल्टा के k बिल्टा U बराबर केतला थाए तो डेल्टा k बराबर प्लस W डेल्टा V बराबर माइनस W टोटाल करूँद खेलोव जेरो थाए तो डेलिता k बिल्टा U बराबर 0 था अब जे आ यह नोब अर्थ सु दियो के आ सीचुएशन आ टाइप नहीं हवी जो के delta k plus u बराबर 0 थवा जोई कराण के आनो simple आपना normal case मां सू लखेएचे कोई पड़ नहीं के था के delta a plus b आऊ होए तो आनो सू लखेएचे delta a बता delta b तो यह महिया लखाएं के delta k plus u बराबर सू लखाए delta k plus delta u बराबर तो 0 जो याद करो के जार फेर फार 0 थाई छे एनो मटलब जे संख्या असे के अथवा जे सु कहा के बस्तू छे एके भी रहसे अचड रहसे पद असे अचड असे तबहें जो कोई पड़ पड़ नहीं फेर फार 0 हो छे एट मिस इस पड़ के उरे अचड रहे अथवा भीजा छे पड़ माई जो हो अचड था जे तो यहा आप अचड जो जो हुज़ जाती यानों डिल्टा लहिए तो इक स्वारुपमा के पड़ आवड आवसे जीरो था है याट मिस आग के पलस यू अचड से k plus u बराबर अचल थाए जो समझो जारा यहनो फेर फार 0 शे delta k plus delta u 0 तो यहनो मतलब k वत्ता u के वाँ थी अचल तो यहनो सीधो अर्था पड़े एक लोज बताईए k k plus u अचल होए k1 वत्ता u1 u1 नहीं ले तो v लखू छू टेक्सबुक माँ v राक्यू शेद v राकों एन्थी कोई फरक नहीं पड़े तमने j ठीक लागे यह परमाणे k1 प्लस v1 is equal to शू लखाए k2 प्लस v2 एनो मतलब के k plus v बराबर अचल शे गतियूर्जा वत्ता स्तितियूर्जा नो सरवालो अचल शे तो प्रारम मा गतियूर्जा वत्ता स्तितियूर्जा नो सरवालो बराबर अंतमा गतियूर्जा वत्ता स्तितियूर्जा नो सरवालो तो आएक रिलेशन आपने एडजेस्ट करिए और अहीं एक स्टेप बतायू शे k plus v एन अपने यांत्री गुर्जा कहीं दीशे k plus v बराबर यांत्री गुर्जा और यांत्री गुर्जा के वीशे आपना माटे आच ओड़ जे आए एक step समझ वालूँ जे ये आपने clear करीए तो मोटा पागे theorinotopic आपने समझ आई जे क्यों मैं पहला सरुवातमा तम ने समझाई हूँ के इस टेफ मा यह एक क्लियर करूँ है फिक कारियों उड़ जा प्रमाएं W बराबर कितला जाए डेल्टा केश है W बराबर डेल्टा के बराबर F डेल्टा एक्स लखाए स्ती्ती उड़ जानी व्यक्या काई अम्णाज बात करी मैं तम ने डेल्टा व बराबर माइनस W बराबर माइनस F डेल्टा एक्स तो डेल्टा k plus delta v करूँ, तो ये तो 0 थाएशे, येनो सिधो अर्चु धियो, कि delta k plus v ये 0 थियो, येनो और मतलब थियो कि कोई पड पड नो फेरफार 0 थाए, तो येनो मतलब ये पड अचल असे, तो ये k plus v अचल थी, अचल होए तो आखी प्रक्रिय अधर में अचल रहेशे, तो k 1 plus v 1 प्रारं मा बराबर k 2 plus v 2 अंत्मा ये पंड रिलेशन बनिये करे? अवज वाज़े ये तो k plus v, ये गती उरजा बत्ता स्थीती उरजा येना सरवाळाने यांतरी उरजा केवाज, गति उर्जान स्थिति उर्जाना सर्वालान सु नाम आपिए यांतरिक उर्जान इनाम आपिदी दुशे अब जो आज ये तो यांतरिक उर्जान सनक्षन नो जे भी नियम छे आज एक क्यारा साचो पड़े शे अन कई रिते बने शे तो पहलो पॉइंट यहां ध्यान आप पान हो जे यहां तरीक उड़ जा सरक्षिन और यहां मा बेतरन पॉइंट छे जे समझ वाज पड़ता जरूरी छे यहां पहलो कि आपनी पास ते जे स्थीती उड़ जा छे ए अधिश अन्य अधिश जे पड़ साथे सरक्षी होई प्रारंभिक न अंतिम स्थान पर आधार राक है यहां मार्ग उपर ना राक है तो यहां आपनी पास स्थीती उड़ जा जा जे सरक्षी होई जरूरी छे तो पहला तरण पॉइंट मां आपना समझ जे जे यहां मों पहलो जे के वी बराबर माइनस एफ डेल्टा एक्स आ स सरक्षी नो मटलब सुधाए तो सरक्षी नो मटलब थाए किम कारिया मार्ग पर आधारीत ना होए आधार ना राखे प्रारंभिक ने अंतिम स्थान पर आधार राखे तो थर्ड पॉइंट चे बंद मार्ग पर कारिय शुन्य मोले तो आत्राण पॉइंट होए तो जे आंतरीक उर्जा आपड़ा है जेक करी एक के ना कहीं शिर्क्षी नो पर आधार राखे प्रारंभिक अंतिम स्थान पर राखे ख़ें थार्ड़ पॉइंट बंद मार्क पर करिए, तो कारिया 0 धाउज हूज हुए, आ सिच्चोेशन बने तो यांत्रीक उर्जा सरख्षन कही शェक्चे है, यांत्रीक उर्जा सरख्षन मसु कही शेक्चे है, वैं डीइम यहो जहें, कि संराक्षी सेत्र मां संरक्षी सेत्रमा गती उर्जान स्थिती उर्जानों कुल सर्वाडों यांतरिक उर्जा जेकलो था है यह एक बाद आखो question revise करूँ पछी आपड़ा textbook ना बेज उपर समझवानों try राखे तो पहलो fundamental topic ने समझीलो question easy छे दरेक जनने ध्यान पर आवे हो छे पहला मैं कारिय उर्जा प्रमाई लगते हो तो w बराबर delta k बराबर सु लखाए f delta x तो simple topic छे स्थिती उर्जानी बात करिए तो delta v बराबर minus wky बराबर minus f delta x बेनों सर्वाडों करें तो delta k plus delta v बराबर 0 था हो जो यह ए एनो मतलब थे हो कि delta k plus v बराबर 0 था है अने त्यारे स्थाई ज्यारे पहँ अचल हो है k plus v बराबर अचल थे क्यों एनो अर्थियों के प्रारंबिक गती उर्जा प्रारंबिक स्थिती उर्जानों सर्वाडों बराबर अंतीम गती उर्जा बत्ता अंतीम स्थिती उर्जानों सर्वाडों थे जाए एनो सीधो अर्थियों के k प्लस v बराबर कूल उड़ जा एकले के यांतरिक उड़ जा क्या वाई अब आत्यारत साचू पड़े कि जा रहे v बराबर माइनस f डेल्टा x डेल्टा भी लखो तो ये चाले ये संरक्सी से त्रह हो जो ये बीजु ये दर्म्यान कार्या मार्ग पर आधार ना राखे पड़ प्रारंपिक न अंतिन स्थान पर आधार राखे अन थर्ड अन लास्ट वन के बंद मार्ग थाए तो कार्या के उठाऊ जो ये शुन्य थाऊ जो ये आ सीचुएशन बन से अवा आको क्वेश्चेन आपड़ो आर इतनो थो ये यांतरी कुर्जा सरक्षन नो नियम शे जे दरेक न आवड हो जो ये सनरक्षी सेत्रमा समझ्यो सनरक्षी सेत्रमा गती उड़जा स्थिती उड़जानो कूल सरवालो अचर रहे शे अत्वा सिधा श्टेप मा लखे सनरक्षी सेत्रमा कूल यांतरी कुर्जा आचर रहे शे आयनो नियम शे अवा उतमने टेक्सबूक बेज समझाओ शे बे मिनिट आपड़ा है एने चेक कर लिए तो अपड़ी मा कई रिदे लख्यो ये ये एक वाज जो ही लिए तो दरेक दिना थोड़ूक द्यान राग जो हमा ये अंतरी कुर्जा नू सरक्षन नी बात खाए छे जो ये अंतरी कुर्जा सरक्षन नी बात करी है तो अपड़ एक सिधार दमा लख्ये शे कारिया उद्जा प्राम है मुझे अप डेल्टा के बराबर F डेल्टा एक्स next पजी आपड़ा जो इस स्तिती उर्जानी व्यक्या delta v बराबर minus f delta x यहने minus आगल लिदू छे तो मैं एरी ते राखो अत्मा जे सीदू राखी तो तो भी चाले delta v बराबर minus f delta x यहना पर्थी कहीं लखाए delta k plus delta v बराबर 0 धहीं जाए delta k plus delta v बराबर 0 तो यहना मतलब delta k plus v बराबर 0 थे तो यहनो सीदो अर्था पड़न एटलो आयो कि आना पर्थी आपड़ा कई शेक एक स्तिती उर्जान गती उर्जानों सर्वालों क्यों रहाचे अचर रहाचे स्तिती उर्जान गती उर्जानों सर्वालों अचर रहाचे तो एना माट के वन वत्ता वी वन बराबर के टू वत्ता वी टू एनो सीधो अर्थियों के प्रारंबिक गति उड़ जा वत्ता प्रारंबिक स्तिती उड़ जा बराबर प्रार अंतिम गति उड़ जा वत्ता अंतिम स्तिती उड़ जा था से अब यह के प्लस वी एना सरवाडाने सु कही दिदू यहां तरीक उड़ जा कही छे यहनो अर्थ यह के गती उड़ जा बदलता जाओ साथे साथे स्तिती उड़ जा बदला से पड़ यहमनो सरवाडों यह कूल के ओर है अचरवे बस आएक सेंटेंस दिदू हाँ आपड़ तरण मुद्दा दियान मोलेवाला से यहमों पहलों मुद्द में बतावा छे कि जो अदीश रासी यहले मैं तम आवाद करी कि आ एक अदीश रासी चे और यहनों समिकरन वी बरा माइनस F डेल्टा X ये सनरक्सी सेत्र होए F X सनरक्सी सेत्र होए तोज आ साचू पड़े शे सेंटेस न थोड़ू ध्यान आकिन आप विजुगदू लगवाएं वजार जरून न थी पड़े तोज साचू पड़े सेकेंड स्टेप माँ आपने ये बताईन वाद करी शे कि सनरक्सी बढ़वडे थतू कारिया पक्त प्रारंपिक ने अंतीम स्थान पर आजार राख्या शे लिए अपने एने डव्यू बराबर लख्ये तो कि ये फाइनल माइनस के इनिशेल अत्वा वी एक्स माइन फाइनल इनिशेल माइनस वी एक फाइनल आप रमाणे बताई शेक किये शे अन्ने थर्ड बन लाज्ट टेप छे कि जिनी अंदर कवी शेक कि आ सनरक्सी बढ़वडे बंद मार्क पर आखाय बंद मार्क पर कारिया करा हो जो तंत्र पर सनरक्सी बढ़वडे थतु कारिया हो तो कूल या अंत्री कूर्जा के भी रह से अचार रह से करवो शेया जी तो आगण मों पॉइंट लूँ अड़से एक छे अब है स्परींग नों पॉइंट लूँ छू स्परिंग ना दोलननी बात करू छू बरबर, तो स्परिंग ना दोलननी बात करू तो हीहा हो तोम अगणी सामे एक पॉइंट हीह क्लीर करू छू धरिक जाना द्यानितści समत्ता जाजो तो spring नी condition अपड़न ख्याल हो जोई, spring मा आई ते spring पड़े ली होई तो spring आम थी आम आप बनने तरप दोलन करया कर से, अब तो आज जो दोलन करती होई spring तो एक पहली कंडिशन है यां समझे, यह हम धर नो पदर छे, अही थी हम दोलं कर से, तो spring नी खासियत कही है से, तो अबजर कर से, spring नी अंदर तमें यह खेंचो, spring नी वधार पड़ती खेंचो, तो यह अंदर पुना स्थापक बढ़ उद्वाव है, पुना स्थापक से, तो अबजर कर से, spring नी अंदर पुना स्थापक बढ़ उद्वाव से, तो अब अर्थ सु धो, प्रामाला फटारा अम्यों है स्थानानतर चाल्टमालने अंतर संप्रमाण मुलिवत करें तो बॉल क्या लागिए। विरुद मा लागिए। जो तम्हे स्थानांतर आधिया एरिक्षन मो कराओ, आम कराओ स्थानांतर, स्थानांतर आधिया नीचे ख्याओ, तो पड़ बॉल क्या लागिए। विरुद दिशा मा लागिए। वजन्द रहीत लेवानी, जो वजन्द वाले स्प्रिंग लेट पाची केल्कुलीशन भडला से, यह तो दोलान में आपना बढ़ी सु, वजन्द रहीत एक छेड़े थी जड़ी थोएवी, एक छेड़े थी बादेली थोएवी, और एक छेड़े एम दर नो पजार थोएवी यह तो टेबल पार स्प्रिंग पढ़े लीचे, समसीती चे, अन्द दोलानों करेश, नीचे कोई गर्शन नाती, यह कोई प्रकार नो गर्शन नाती, तो थसे शू, के स्प्रिंग ने जर आम खेची शू, तो बढ़ अंदर नी तरब लाग से, स्प्रिंग ने अंदर नी बढ़ दो पुना स्थापक बढ़ चे, स्प्रिंग ना संप्रमाण मों, पन स्प्रमाण मों, पन स्प्रमाण नी कई डायरेक्शन मों से, विरुद्धिशा मों से, आपनो फर्स्ट पॉइंट सिंपल समझ आई जवी जवा तमने, एक तो यह ध्यान पर राखवान हुझे, कि आई सिच्वेशन मों कई रीदे थासे, वे स्प्रिंग चलित बढ़न उदार हुझे, गैम चलित बढ़ती हुझे, तो अवध हमने ख्याला हो जोई, कि जम जम अंतर बढ़ला है, एक बढ़ले बढ़ला है शे, सानांतर ना संप्रमाण मों खे, जम जम सानांतर बढ़ल पॉइंट उन वाजु मान नोट करतो जऊचु ये समत्ता जज़ू अन आपड़े ए प्रमाणे ये समझी लगता भी जईशू चलीत और सनक्षी बल शे शे बल लागसे एक आए टाइप नो होसे चलीत बल शे और सनक्षी बल शे अन पची उदाण बतायु शे तो आएक सिंपल आकरूती ना आदारे समझाई हुझे क्या आकरूती मा दर्शया प्रमाणे एक स्प्रिंग शे एनो एक चेड़ो जडिच चे बीजा चेड़े एम दरनो पदार लटकाई हो शे अन ए टेबल उपर आम्थी एम दोलन करया करा चे तो ए दर्मेन बल क्यों ना आएकशन मा आसे विरुद शे मा आसे तो जो आहिए शिंपल इंट आ पीच है आधर स्प्रिंग मा आटे बाढ़े एकडस ना संप्रमार मा वाइज़े पन आपड़े लखी देवान उस उस्थाना अन तर्म ने विरुद शा मासे तो एक से इस्थाना न थसे ए दन होई तो k 600 तो एनी बात करूँ जो अब ध्यान राग जाओ k न बड़ा चलांग क्या हमाँ से k न सून आप आप जिशे तो ध्यान आप हो k बड़ाबर बड़ा चलांग चे k बड़ाबर बड़ा चलांग चे k न एकम बनाओ तो भी f बड़ाबर k x पर थी k बड़ाबर क्या हमाँ आप है f अपोन x तो एकम क्या हो थी f नो newton x नो meter क्या हो दाइक है Newton पर meter Newton पर meter और पारिमानिक सूत्र पुरुष्ट्णार जेत्रो m1 बनाओ l2 t-2 m1 l1 t-2 और नीजे l1 आप है तो कम्बाइंड करिये जू हाँ, m1 l0 t-2 आप बड़ अचलांग नीबा बाद करी तो जो आई हैं सिम्पल सम्झो, f बड़ाइ सानांतर ना संप्रमान हो पड़ा सानांतर नी विरुद्धिशाम शे अन यहां पारिमानिक सुतर m1 l0 t-2 आई हैं यहां जो आजाओ तो बड़ अचलांग माटा सिम्पल सेंटेंस जि कड़क स्प्रिंग होए यहां ऊचलांग वधू हो और जिन नरम स्प्रिंग होए यецांज बड़ा अचलांक वदू हो है टो यह defense अब आपकने संप्रिंग समझा क्यों जो THAT Day April के यह отвए जिन करलक स्परिंग से यह जोए यह अनू बड़ा अचलांग को तो जो आज टेप मां आपड़े समझा तो आपर थी एट्पलो तो ख्यान आई क्यों कि आनी अंदर कौनी-कौनी वाद करे ली छे तो मैं पहला बर्ण नू एक रिलेशन लीदू जे अवा मारा कारिया नू रिलेशन लेऊ जे तो यह सेंटेंस लगू जो समझ जो क्वाना वड़े थतुकारिया स्प्रिंग बड़ वड़े स्प्रिंग बड़ वड़े थतुकारिया स्प्रिंग बड़ माइनस के एक स्प्रिंग बड़ वड़े थतुकारिया लगू तो यह यह व बराबर इंटेग्रेट मा लग्खे शे f into dx आज टेप छे क्या थी क्या जेवानू initial थी final मा अथवा 0 थी x लग्यू छे तो आपड़े 0 थी x लग्ये छे f ना बढ़ले हूँ minus kx करूँ तो integrate मा 0 थी x f ना बढ़ले minus kx into dx कोई संकलन करिया पर में मा केट लो जाब आवे sorry minus तो अल्रेडी मारी भूल छे आगर minus नहीं आवा पर अहीं या लग्यी दो minus kx into dx minus k बार निकली जाए x नो संकलन केट लो थाए x square by 2 तो मने लोगों ध्याना से x square by 2 थासे that means अहीं या minus बार निकले k बार निकल से को उसमार रहसे x square by 2 और 0 थी x लग्ये यह अपना माटर सीधू थाही जासे कार्ये केटलो थाए तो w बराबर minus 1.5 k x square और कभी आव बार 1.5 माँ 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 आए तो समझ भाजेवों पॉइंक या की दो spring ball वड़े थतू कार्ये spring ball केटलो minus k x तो यहना वड़े थतुकारिये केटलू? माइनस वनहाप के एक्सपेल अवा हूँ पुछू शू बाहिया बढ़ वड़े थतुकारिये केटलू? कोई कैसे भई? अईया सिंपल सेंट काई समझाओ स्प्रिंग एकाई के अमनम तो खेचा से नहीं अवा हूँ अईया आम बार खेचु जो समझ जो जो आन बार खेचु तो पुना साफ़क बढ़ अंदर लागा शे तो आन आपना बार आम खेची ली दिवाई तो पुना साफ़क बढ़ वड़े थतुकारिये केटलू? माइनस वनहाप के एक्सपेल तो पुना साफ़क बढ़ वड़े थतुकारिये केटलू? एकलू नेकलू पुना साफ़क बढ़ के एक्सपेल तो यह स्टेप लाखु जो अब यह सेंटेंस समझ जो पुना साफ़क बढ़ वड़े कारिये तो डवली पराबर केटलू थाई क्यो? प्लस वनाब के एक्सपेल आ सेंटेंस आपड़ द्यान पर राख़ेशे अब यह समझो आजे सेंटेंस आपड़ टेक्सबूक मा जो आजे यह तो यह आपण नका विचेख स्प्रिंग बढ़ वड़ माइनस के एक्स याद राख जो spring barch minus kx जह अने न वड़े थतु कारिये संकल्हान करई तो minus 1 halb kx पर आयो अब आप यह इंशेक बाही बढ़े थतु कारिये spring barch थतु कारिये रून जहे तो बाही बढ़ बढ़े थतु कारिये dhun जहे तो यह dhun कारिये केट लू आओ है तो प्लस वन हाप की x पे बाई यह बढ़ बढ़े था तुम का रिया प्लस वन हाप की x पे यहाँ हुआ आलेक समझाए हो छे तो आ आलेक कौना विरुद कौन हो छे जो f वर्सीस x नो हो छे f वर्सीस x नो तो f नी f वर्सीस x नो आलेक समय सिंपल अबजर करो तो f नू equation कही हूँ minus kx f नू equation चे minus kx और minus kx हो है तो याद करो y बराबर minus mx डाल के हो आओ भी तो मने मैं समझाए हो दू y बराबर minus mx तो आर एक हानो डाल के हो आओ है आट आही दावसे आटो याँ भी आज रीते बताई हूँशे f वर्सीस x नो आलेक जो हो तो f बराबर minus kx आर रीते डाड़ावसे अन तमने याद आसे हमना आज बढ़ाता आपड़े कि f वर्सीस x ना आलेक नू शेत्रफर्चू बतावे कारिय बतावे तो f वर्सीस x ना आलेक नू आचे शेत्रफर्च एक कारिय बतावसे मैं कारिय जो आ बाजू मेजर करू तो ये बढ़वड़े थतू कारिय दन आ बाजू मेजर करू तो ये spring बढ़वड़े थतू कारिय रून बन्दे बास्ती लई एक है आब आजू नू कारिय दन ये बाजू बढ़वड़े थतू कारिय ये आब आजू नू कारिय रून छे तो ये कविव आवसे spring बढ़वड़े थतू कारिय तो इस येट आपड़े सिधार्च मा समझी शेक्केशे जो spring बढ़च प्रॉपर लेता होए ये रिते एड़्जेस्ट करी शक्केशे बाकी हमो कही बढ़़ार आवसे नहीं तो टुक म सेत्र फढ़ कितलो आवसे माइनस बन हाप के एक्सपेयर था ही अब आपड़ी पास से कारिय अमारी गयो ये बाहिया बढ़वड़े अब आपचे ये ये शेकिया लगो ना लगो लग वस्तु धसे अवह इंग आपने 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 सेंटेंस बताया जाए अवह आपने सेंटेंस काया जाए तो मतमत एक क्लीर करूँ जारो के आपने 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 तो आपड़ा स्प्रिंग बढ़नुचे सीदू आरिते लखो अथ्वास उत्र उपर थी लखी दो W बराबर माइनस वन हाफ के एकस्पेर आखुस अंकलन करवान फरी कोई जरूम नथी माइनस वन हाफ के एकस्पेर अब हमत हमें किम्मत मुक्ता आजाओ तो W बराबर माइनस वन हाफ अब है पहला के इतला इनिश्यल जह तो अथवा तो एक सिधा श्टेप माँ आखुस डेल्टा बराबर अथवार टोटल जह कारी अति हुआ इनिश्यल ती फाइनल नों यहनु संकलीत स्वरूपे बताई तो संकलीत स्वरूपे बताई दो हुआ आज एक्वेशन माँ डबली बराबर लखो जो आहिन लखसोत क्या लावसते हैं integrate मा x initial थी x final f into dx लखो थो हुआ किम्मत मा f ना बढ़ले लखी स minus k x तो x initial थी x final x ना बढ़ले लखी स minus k x into dx अब था मैं minus k बार काड़ू minus k बार काड़ी है जी x रह से x नो संकल अंके प्लोदेओ x square by 2 तो minus k अहीं था ही कियो x square by 2 x initial थी x final चला एक बार किम्मत मुको तो x final minus x initial बढ़ आगर minus तो x initial थी जाए उल्टा ही जासे तो आज टैपना यहां लखू है तो यहां लखू minus k x final नो square यह 2 आगर लखी जाओ चूँ x final नो square minus x initial नो square पर minus जाए एंटर करीज़ तो मने कारिये किटलू मने final w बराबर जो हो तो one half k x initial square minus one half k x final square आज टैप बंग से जे यहां आपड़ने लखीन बताई भी जाए तो हमें direct लखो तो भी चाले है अथ्वा माइनस के x लख्या माइनस के बार काड़ना क्या एक स्क्वेर बाई 2 करें के प्रारंबिक न अंतिम बिंदू सर्कू हो है यहां मतलब spring आम फरीन पाची इनाइच स्थान आई जाए तो कारिये के ट्लू था है तो 0 था ही जसे कारण के एक्स initial न एकस फाइनल एकच बिंदू था है प्रेंग आम फरीन पाची इकच जग्या आई तो initial न फाइनल सर्का था ही गया तो कारिये के 0 था ही तो इतला माट यहार प्रारंबिक न अंतिम स्थान सर्कू हो है तो कारिये 0 था ही जसे एनो मतलब कई सेत्र था है क् तो ये पर्थी आपन कही शक्क्यें कि आदर में अनकारिये सुन्य होए तो आज ये बहुत लागशे इसलोड बहुत लागशे इसलोड गजाए है f बराबर minus k x फक्त प्रारम भी गंधीम स्थान पर आधार राखे मार्ग पर आधार नहीं राखे तो ये स्थारक्षी बढ़ थाई कि ओके तो अवे इंच्वर्ट आपड़ो थियरी यहां पूरी थाई छे पर यहां आपड़ने सेल्लू सेंटाइस आपड़ने समझायू छे कि आपड़ने जे भी स्तिती उड़ जा छे ए स्तिती उड़ जा स्प्रिंग मां संग्राइत ज़ाँ से तो यकारणे लगफाई भनहाप के एक स्तिती वोड़ने स्प्रिंग नू तंत्र शंतोलस थिती महoses ता थिती उड़जा सेकेंड पोईट बाग काई हुछे कि आप्ड़ा है स्पुरिंग नी डीटेल बतावा नी आपड़ा सुसे यह वसम जो एक समतल पर एक स्पुरिंग पड़िए राओंअ यन्ने चेक छेड़े आपड़ चैन एक छेड़े जड़ीट जोड़िए लोशे अब ये स्प्रिंग ने ब्लोक शेयने थोड़ों खेंचवाम आवाँ तो स्प्रिंग मा पुनस्तापक बल उद्भव है अन ये पुनस्तापक बल स्थानांतर ना संप्रमाण माँ पड स्थानांतर नी विरुद्धी चामाँ तो ये बलन आपड़ा सु कही देवाए एफ बर अबर माइनस के अए अपयआ जनुठी अथे बतायों क्ये सूचे बल चलांकता ये एकक्रम थाए में तमना युठीस न्यूटण पर मीटर है अन बिजू कडक स्प्रिंग होए तो के वदर होए नरं स्प्रिंग होए तो के ओछ अमाइन थोड़ू याद राक nécessaire ना बल चला तो स्प्रिंग बढ़ वड़े था तू कारिया, 0 थी x, f इन्टू dx, वह f ना बढ़ले, minus kx लखो, minus k बार ने करी जा, x नू संकलन था, x2 by 2, 0 थी x लिमिट छे, तो कारिया नू सुत्र थिव, minus 1,5 kx, अ कौना वड़े थिव, स्प्रिंग बढ़ वड़े, मारे सोधू छे, यह बढ़ वड़े, तो यह बढ़ वड़े था तू कारिया, आक्रों नाक्रों, पन के तो, plus 1,5 kx, जे आपन नहीं, step wise, clear करी जे, अहीं बताई जे, आना, बा़ वड़ वड़े था तू कारिया जे, यह प्लस 1,5 kx करी जे, अन्वे, आक्रूती दोरी जे, f वरसी से, x ना आलेक मा जो आ जाओ, तो आचे सित्रफण बताऊ से, एज, spring बढ़ वड़े था तू कारिया, माइनस 1,5 kx करी जे, अन्वे, नेक्स्ट अवे ना, पची पॉइंट समझी है, तो यह फरी एकना, एक सेंटेंस, रिपीट करी जे, करी जे, आज सेंटेंस, के spring बढ़ वड़ तो डबली बराबर आनि अवे जरूर नदी, एक में वह ने निकाल पॉइंटेंस, इंटेग्रेट ओप, x initial, x final, f into dx, तो f ना परले, minus kx लग या, minus k बार काड़ या, x square by 2 थे, एक बार x final, minus x initial, minus अंदर एंटर करूँ, आज उतरा ही, तो यह आपनो काम पूरू, जो प्रा कारिया, zero शे, अवा, अपने इयां समझायू शे, जो प्रारंपिक न अंतीम बिंदू, सर्खा शे, एनो मतलब कारिया, zero शे, तो सिदो अर्थ्यों, के आपनों सेतर संरक्सी सेतर शे, और जे बळ शे संरक्सी बळ शे, फक्त मार्ग पर आधारित नती, प्रारंपिक न अं आप गाów से इंशर्ट आपन ने आपनने माहा खीन कारी कि a वहाह बहु पिए शंगर्ःत था स्तिति-उरजा के लिए था ? 5x ? अपहोदे खिस एंपतर स्तिति-उरजा के लिए 1-2 ήक श्यों से इंशुर्ण आपने आकलू ध्यान पर आओ जो ये पच्छीनु कोई लखवानी ये जरूम न थी ये सेंटेस तवकता समझवा पूरतू चे ले आब दू कहीं तैयारी मा लखवानी जरूम न थी